Round one knockout by Alex Pereira और एक बार फिर से हमें पता लग गया कि Alex Pereira के लेफ्ट हुक को कोई भी नहीं ले सकता। सिर्फ एक लेफ्ट हुक जो डायरेक्टली Jamahal Hill के फेस में लगा, जिसके बाद Jamahal Hill की आईज रोल बैक हो गई थी, वो ग्राउंड में गिरा और मुझे लगा ये फाइट यहीं पर ओवर हो गई है। इवन Alex Pereira भी रुक गया था Jamahal Hill के ऊपर और पंचेस थ्रो करने में, बट फिर उसके बाद हम देख सकते हैं कि Alex Pereira ने थोड़े से ग्राउंड एंड पाउंड पंचेस को थ्रो किया और फिर Jamahal Hill कंप्लीट नॉकआउट हो गया। एक तो Alex Pereira की जो पावर है इस लेफ्ट हुक में वो सबसे अलग है, एक टच ऑफ डेथ बोल सकते हैं हम इसको। और दूसरा Alex Pereira की टाइमिंग भी काफी इंसेन है। और यहां पर भी हम देख सकते थे कि Jamahal Hill अपने लेफ्ट स्ट्रेट पंच को थ्रो कर रहा था, बट एकदम से यहां पर Alex Pereira अपने लेफ्ट हुक से Jamahal Hill को काउंटर करता है और ये पंच डायरेक्टली लैंड होता है। और जिस वे से Jamahal Hill नीचे गिरा है और नीचे गिरते टाइम उसकी जो आईज रोल बैक हो गई थी, उससे उसी टाइम पता लग गया था कि ये फाइट ओवर हो चुकी है। नॉकआउट करने के बाद जो Alex Pereira की सेलिब्रेशन थी, एग्जैक्टली वो फैंस को भी ऐसा लग रहा था, क्योंकि इस फाइट में ज्यादा कुछ हुआ ही नहीं है, सिर्फ एक लेफ्ट हुक और ये फाइट ओवर। Jamahal Hill इस फाइट में साउथ पॉ स्टांस से आया, बट स्टिल Alex Pereira की वो लो लेग किक्स कनेक्ट हो रही थी, जहां पर Alex Pereira अपनी जैब से Jamahal Hill की बॉडी को भी टारगेट कर रहा था, उसे बार बार टच करे जा रहा था। और ये चीज हम स्लोली स्लोली देख सकते थे कि Alex Pereira Jamahal Hill को पुश बैक कर रहा है, उसे केज की साइड लेके जा रहा है, क्योंकि I think यहां पर Alex Pereira को पता था कि जब Jamahal Hill केज की साइड जाएगा तो फिर Jamahal Hill कोई ना कोई बड़ी गलती करेगा। और ये चीज हम देख सकते थे कि जैसे ही Alex Pereira Jamahal Hill को केज की साइड लेके जाता है, Jamahal Hill एक लेफ्ट स्ट्रेट पंच को थ्रो करता है ताकि वो उस पोजीशन से बाहर निकल सके। बट यहां पर Jamahal Hill ने इस पंच को थ्रो करते टाइम अपनी चिन को ऊपर किया हुआ था और अपनी चिन को ऊपर रखना वो भी Alex Pereira के ऊपर, जिसका पता है कि लेफ्ट हुक कभी भी आ सकता है, तो Jamahal Hill ने नॉकआउट होना ही था। और ये करने के लिए Alex Pereira ने जरा भी टाइम वेस्ट नहीं किया और इस बार उसने अपनी फाइट को राउंड वन में ही ओवर कर दिया। It only takes one touch of death, क्योंकि हम बोल सकते हैं कि Alex Pereira का सबसे पावरफुल पंच है, जहां पर जिसको भी Alex Pereira ने अपने लेफ्ट हुक से क्लीन कैच किया है वो नॉकआउट होगा ही होगा। इवन वो देखना भी बहुत अमेजिंग रहा, जहां पर Jamahal Hill ग्रोइन एरिया में Alex Pereira के शॉट थ्रो करता है और ये देखकर रेफरी स्टेप इन कर जाता है फाइट को रोकने के लिए। बट Alex Pereira उस टाइम पर इतना ज्यादा फोकस होता है, उसे पता था कि वो Jamahal Hill को केज की साइड लेके जा रहा है, तो इसीलिए Alex Pereira परवाह भी नहीं करता है, वो एकदम से हर्ब डीन को साइड होने के लिए बोल देता है और फिर उसके कुछ ही सेकंड्स के बाद वो left hook Jamahal Hill ground में नाइट नाइट और ये fight over. Insane win by Alex Pereira. और ऐसे ये फाइट जाएगी ये तो किसी ने भी नहीं सोचा था, जहां पर मुझे डेफिनेटली ये लग रहा था कि Jamahal Hill Alex Pereira को पुश बैक करेगा, बट यहां पर कंप्लीट ऑपोजिट होता है, जहां पर Alex Pereira Jamahal Hill को पुश बैक करता है, उसके ऊपर कंटिन्यूअसली बॉडी पंचेस और लो लेग किक्स को थ्रो कर रहा होता है और फिर एलेक्स का लेफ्ट हुक वो तो टच ऑफ डेथ है, उससे बचना किसी भी फाइटर के लिए ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। और एक बार फिर से Alex Pereira एक फॉर्मर चैंपियन के अगेंस्ट विन किया है, वो भी फर्स्ट राउंड में knockout. And guess what guys, बहुत ही अच्छी बात बताने लगा हूं मैं, इस पूरी फाइट से पहले Jamahal Hill Israel Adesanya के साथ था, दोनों के बीच में वीडियो कॉल्स हो रही थी, स्ट्रैटेजीज बन रही थी, बट ये सब Alex Pereira के सामने वर्क नहीं करता।
और इसीलिए ये जो विक्ट्री है ये Alex Pereira की और भी स्वीट बन जाती है। तो ओवरऑल एक काफी बड़ी विन Alex Pereira से, जहां पर फिर से उसका लेफ्ट हुक वर्क किया और जब तक Alex Pereira का ये लेफ्ट हुक चल रहा है तब तक किसी भी फाइटर के लिए Alex Pereira को बीट करना बहुत मुश्किल है।